नमस्कार, मैं हूं Harish Aswal. आज हमारे साथ एकदम सीधी बात में पूर्व वीसी बीएचयू गिरीश चंद्र त्रिपाठी जी। त्रिपाठी जी, आपका बहुत बहुत स्वागत और आपसे मिलकर बहुत ही अच्छा लग रहा है कि आज हम एक ऐसे कुलपति से मिल रहे हैं जिन्होंने मिसाल रखी है शिक्षा संस्थानों के ऊपर। आप थोड़ा सा अपने बारे में बताएं।
धन्यवाद असवाल जी। हमारी प्रारंभिक शिक्षा पश्चिमी uttar pradesh के बदायूं जनपद से हुई। उसके बाद मैं इलाहाबाद विश्वविद्यालय में आया, जहां से मैंने बीए, एमए और पीएचडी की और बाद में उसी विश्वविद्यालय में मैं प्रवक्ता के रूप में योजित हुआ और फिर वहीं पर लेक्चरर, रीडर और प्रोफेसर हुआ,
जी। जी।
जहाँ से जैसा कि आपने कहा कि बाद में मैं बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर के रूप में भी मुझे 3 वर्ष कार्य करने का अवसर मिला।
जी।
और वहाँ से आने के बाद वर्तमान में मेरे पास UP State Council of Higher Education के चेयरमैन का दायित्व है।
जी। जी। त्रिपाठी जी, आपको कैसा लगता है इतने आपने इतने सीढ़ियाँ चढ़ी, आपने हर स्तर पर आपने देखा है कि किस तरह से एजुकेशन आज मूव हो रही है। धीरे धीरे कहीं ना कहीं राजनीति जो है, वैसे पहला पड़ाव जो है राजनीति का वो कॉलेज से ही शुरू होता है, तो किस तरफ जा रही है हमारी एजुकेशन, राजनीति की तरफ किस तरह जा रही है, या हम आज शिक्षा प्रणाली की बात करें वो किस तरह से आप बता।
मैं अक्सर एक बात कहता हूँ और आज आपसे भी कहना चाहूँगा कि किसी राष्ट्र का निर्माण उस राष्ट्र के सामर्थ्यवान, चरित्रवान
जी। जी।
देशभक्त लोग करते हैं और ऐसे सामर्थ्यवान, संस्कारवान, चरित्रवान देशभक्त लोगों के निर्माण की व्यवस्था और प्रक्रिया का नाम शिक्षा है।
जी। जी।
इसलिए सामाजिक स्वरूप हो, राजनैतिक, आर्थिक, सांस्कृतिक स्वरूप हो समाज का, इन सब के निर्धारण में कहीं न कहीं एक दर्शन, दृष्टि और विचार मूल में रहता है।
जी। जी।
हमारे ऋषियों और मनीषियों ने जिस तरह से अपनी जीवन भर की साधना के आधार पर
हम्म।
प्रकृति के सत्य और रहस्य को समझने की चेष्टा की। Ultimately they succeeded.
जी।
और सबसे बड़ी बात ये थी कि उन लोगों ने अपने इस सत्य और रहस्य के सृष्टि के साक्षात्कार को केवल अपने लिए सुरक्षित नहीं रखा, केवल अपने समाज और भारतवर्ष के लिए भी नहीं रखा।
जी। जी।
उनका उद्देश्य उस सत्य और रहस्य को केवल प्राणियों तक सीमित रखना भी नहीं था।
जी।
इसलिए उन्होंने संपूर्ण सृष्टि को इसे समर्पित किया और शायद यही वजह थी भारत विश्व में जगतगुरु के स्थान पर प्रतिष्ठित हुआ।
और जिस तरह से शिक्षा स्तर आज की डेट में चल रहा है, क्या बदलाव की जरूरत नहीं है?
यही मैं कह रहा हूं कि जिस दर्शन, दृष्टि और विचार के मूल में प्रतिष्ठित शिक्षा भारत को विश्व में जगतगुरु के स्थान पर प्रतिष्ठित करती है, आज भी अगर फिर से भारत को विश्व में अपना वह स्थान सुरक्षित करना है तो शिक्षा ही एकमात्र माध्यम है।
जी। जी। जी।
और शायद यही वजह है कि वर्तमान समय में हमारी जो केंद्र सरकार है उसने एक लंबे अंतराल के बाद देश की शिक्षा के स्वरूप, उसके उद्देश्य और ढांचे पर नए सिरे से विचार किया है।
जी। जी।
और लंबे समय तक विचार करने के बाद बहुत सारे लोगों के सुझाव भी इसमें आमंत्रित किए।
जी।
आज राष्ट्रीय शिक्षा नीति का स्वरूप कहीं न कहीं भारत के उसी दर्शन, दृष्टि और विचार के मूल में प्रतिष्ठित करने के उद्देश्य के साथ खड़ा हुआ दिखाई पड़ता है।
जी। जी। जी।
क्योंकि जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति आई उसमें सबसे बड़ी बात है कि एक होलिस्टिक अप्रोच है, एक इंटीग्रेटेड अप्रोच है।
जी। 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 जी।
और इस होलिस्टिक और इंटीग्रेटेड अप्रोच के साथ साथ भारतीय शिक्षा को भारतीय संस्कृति के मूल्यों के साथ जोड़ने का प्रयत्न भी है, क्योंकि education is a tool to enlighten human minds as well as their hearts.
ji आपकी नज़र में एक समाज कैसा दिखना चाहिए, किस तरह से समाज का विकास होना चाहिए और किस तरह से एक समाज दिखना चाहिए आज? हिंदू, मुस्लिम, ये
ये बहुत बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न आपने रखा है, जिस पर आज के शिक्षाविदों को और भारत के भावी स्वरूप का निर्माण करने वाले विद्यार्थियों को भी जुड़ने और जोड़ने की आवश्यकता है।
जी जी। जी। जी।
क्योंकि कोई समाज अचानक आगे नहीं बढ़ता जब तक कि उसका अल्पकालीन और दीर्घकालीन उद्देश्य और इनमें समायोजन एक साथ न हो।
जी।
तो जहां से मैंने शुरुआत की थी कि हमारे सामाजिक जीवन, आर्थिक जीवन, राजनीतिक जीवन, सांस्कृतिक जीवन, यहाँ तक कि विज्ञान और तकनीक का जो आधार था, उस आधार के मूल में भी हमारे ऋषियों और मनीषियों का दर्शन, दृष्टि और विचार था और वह दर्शन, दृष्टि, विचार यह था यह संपूर्ण सृष्टि परमात्मा का स्वरूप है और जब यह परमात्मा का स्वरूप है, this creation is nothing but manifestation of Almighty.
जी जी, जी जी जी। जी।
तो the next principle of Indian philosophy further says Vasudhaiva Kutumbakam, this planet is a family.
जी।
दूसरे दर्शन बहुत उदार हुए तो उन्होंने कहा लिव एंड let live.
जी।
यह केवल भारत का दर्शन है जो कहता है सर्वे भवन्तु सुखिनः।
जी।
क्यों? क्योंकि हम संपूर्ण सृष्टि को एक परिवार मानते हैं और जब संपूर्ण सृष्टि परिवार है तो हम परस्पर एक दूसरे का शोषण नहीं करते एक दूसरे की कमजोरी का लाभ नहीं उठाते बल्कि उसकी कमजोरी को दूर करने का जो मजबूत होता है वो प्रयास करता है परिवार में जो कमजोर है तो जो मजबूत है उसकी यह जिम्मेवारी है कि उसकी कमजोरी को दूर कर उसे भी आगे बढ़ाने में मदद करे यही दर्शन, यही दृष्टि, यही विचार हमारे भारत के निर्माताओं के अनुभव के आधार पर प्रतिष्ठित हुआ था कि हमें एक परिवार की तरह जीवन जीना है तो समाज में अलग अलग घटक हैं उनकी अलग अलग पहचान है उस पहचान को सुरक्षित रखते हुए अपने अपने समाज को आगे बढ़ाते हुए हमारे मूल में होनी चाहिए कि हम सबके समन्वय के साथ एक साथ आगे बढ़ेंगे क्योंकि शरीर के अलग अलग अंग अपने अपने कार्य का निष्पादन करते हैं परंतु अपने अपने कार्यों का निष्पादन करते हुए वे शरीर के व्यापक उद्देश्य की पूर्ति में भी सहायक होते हैं वैसे ही इस सृष्टि के अलग अलग घटक, प्रकृति है, उस प्रकृति के अलग अलग मतलब घटक हैं जल है, वायु है प्रकाश है
जी। जी, जी, जी। जी। जी, जी। जी, जी। जी, जी, जी जी। जी, जी। जी, जी, जी।
इन सब के साथ मनुष्यों का और प्राणियों का भी एक रिश्ता है। धर्मो रक्षति रक्षिता यह प्रकृति हमारी सुरक्षा तभी सुनिश्चित करेगी जब हम इसकी सुरक्षा सुनिश्चित करें अलग अलग रूपों में सब एक दूसरे की सुरक्षा सुनिश्चित।
जी। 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 मैंने कल ही कहीं पढ़ा था कि 1800 कुछ में ब्रिटिश में स्कूल शुरू हुए और हमारे यहाँ उस टाइम पे 75,000 से ज़्यादा गुरुकुल थे। आज आप जो बात कर रहे हैं गुरुकुल की बात कर रहे हैं, आज वो गुरुकुल ही मिसिंग है हमारे इसमें।
देखिए, जैसा कि मैंने कहा कि शिक्षा की दृष्टि से, ज्ञान की दृष्टि से, विज्ञान की दृष्टि से, पराक्रम की दृष्टि से, समृद्धि और विकास की दृष्टि से भारत विश्व में अद्वितीय रहा परंतु मैं एक बात और अक्सर कहता हूं कि nothing is perfect and pure in this creation of God.
जी। जी जी जी।
परमात्मा की सृष्टि में सर्वांग शुद्ध कुछ भी नहीं है With the passage of time discrepancies and inconsistencies are bound to be there.
जी।
वो आती हैं वो हमारे जीवन में भी आई और उन विसंगतियों और विकृतियों के कारण ही हम लंबे समय तक पराधीन रहे और उस पराधीनता के कालखंड में हमारी राजनीतिक सत्ता ही हमसे दूर नहीं हुई बल्कि जीवन के सभी क्षेत्रों में हम दूर दूर तक पिछड़ गए परंतु कल भारत की आज़ादी का दिन है
जी, जी, जी जी जी। जी जी, जी। जी,
और यह आज़ादी भी हमको बड़े लंबे संघर्ष और बलिदान के परिणामस्वरूप प्राप्त हुई।
जी बिल्कुल बिल्कुल, जी।
आसानी से नहीं मिली शताब्दियों तक हमारे पूर्वज भारत के दर्शन, दृष्टि और विचार के बीज सुरक्षित रखने के लिए अपने प्राणों की आहुति देते रहे।
जी जी।
इन 500-600 वर्षों में एक दिन भी ऐसा नहीं है जब भारत माता का कोई न कोई वीर पुत्र देश के किसी न किसी कोने में भारत माता की अस्मिता और प्रतिष्ठा की रक्षा के लिए बलिदान न हुआ हो, ऐसा एक दिन भी नहीं तो देश आज़ाद तो हुआ हमें राजनीतिक आज़ादी मिली परंतु जहां मैंने कही कि हमें अभी भी अपने दर्शन, दृष्टि और विचार की आज़ादी की लड़ाई अभी हमारी शेष है उसे हमें करना चाहिए क्योंकि शिक्षा के मूल में भी वही दृष्टि होनी चाहिए।
जी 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 जी। जी, जी, जी जी, जी, जी।
आज हर आदमी पढ़ता है नौकरी के लिए
जी,
ये ठीक भी हो सकती है
जी,
लेकिन केवल नौकरी ही जीवन का उद्देश्य नहीं है।
जी जी जी।
अगर शिक्षा ठीक है तो फिर
जी जी
नौकरी की समस्या नहीं रहेगी हम लोग जब पढ़ते थे तो एक प्रार्थना हमारे जीवन का हिस्सा बनी थी, जिस देश जाति में जन्म लिया बलिदान उसी पर हो जाए हमें अपनी जाति की सोच रखनी चाहिए।
जी। जी जी। जी। मैं इसी बात पे आऊँगा। आपने भी इसमें कहीं ना कहीं पिता, पुत्र, माता, इन सब का जिक्र भी किया। लोगों को आपका कठोर निर्णय और उसके बारे में आप जाने जाते हो, पर एक गिरीश चंद्र त्रिपाठी को मैं जानता हूँ जहाँ वो माता के लिए सब कुछ निछावर वाली उनके अंदर भावना है। आप उसके बारे में थोड़ा सा लोगों को बताएं ताकि लोगों के अंदर ये जागरूकता आए, बच्चों के अंदर ये आए कि पिता, पुत्र और माता पिता ये सब कितने ज़रूरी हैं। आज ये कहीं ना कहीं पे मिस होता जा रहा है।
हम लोगों ने शुरुआत ही की थी कि भारत के जीवन के विचार का आधार हमारे परिवार का विचार है
जी,
और उस परिवार में लोग अपने अधिकार की बात नहीं करते कर्तव्य की केवल बात करते हैं हमारे जीवन के प्रारंभ से ही, माने भारत कभी भी अधिकार प्रधान देश नहीं रहा यह कर्तव्य प्रधान देश था जहां हर व्यक्ति को उसके कर्तव्य बताए जाते थे।
जी, जी। जी, जी, जी।
ये पिता का धर्म, ये माता का धर्म, ये पुत्र का धर्म, ये पत्नी का धर्म, ये पति का धर्म, और यहाँ तक कि यह राजा का धर्म, राजधर्म यह भी था अधिकारों की बात नहीं होती थी लेकिन कहीं न कहीं जो हमारी शिक्षा का मूल था उस शिक्षा के मूल से भी हम दूर हुए और हमने हर चीज बारो की नकल की तो नकल करने वाला व्यक्ति कभी कभी मौलिक नहीं हो सकता भारत मौलिक इसलिए हुआ था क्योंकि हमारे ऋषियों और मनीषियों ने, जैसा कि मैंने कहा, अपनी जीवन भर की तपस्या और साधना के आधार पर प्रकृति का और सृष्टि का जो साक्षात्कार किया उसके आधार पर उन्होंने अपने जीवन रचना का निर्माण किया।
जी, जी। जी। जी जी, जी, जी। जी जी। जी, जी,
आज क्या हो रहा है, हम केवल अपने अधिकारों के बारे में सचेष्ट हैं।
जी।
हमारे यहाँ ऋणों की बात की जाती थी, मातृ ऋण, पितृ ऋण, ऋषि ऋण,
हाँ। जी जी जी।
और एक परमानेंट रिश्ता हमारा है, चाहे वो परिवार हो, चाहे समाज हो, संस्था हो, देश हो।
जी। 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 जी।
हम कुछ लेते हैं और कुछ देते हैं।
जी।
तो जिस परिवार में, संस्था में, समाज में और देश में लोग लेते कम और देते ज़्यादा हैं, वो संस्था, परिवार, समाज और देश आगे बढ़ता है।
जी। जी। हम्म।
और जिसमें लोग लेते ज़्यादा और देते कम हैं, वो परिवार हो, संस्था हो, समाज हो, देश हो, वो स्टेगनेट करता है और फिर डाइल्यूट हो जाता है।
हम्म। हम्म। जी।
तो इसलिए इस बात को हमारे ऋषि और मनीषी समझते थे।
जी।
इसलिए प्रारंभ से ही हमारी यह शिक्षा होती थी कि ये पुत्र का धर्म है कि वो माँ की सेवा करे।
जी। जी।
उस माँ ने जिसने अपना सर्वस्व बलिदान कर दिया अपने पुत्र की ममता में, उसकी सुरक्षा में, उसके लालन पालन में, और उसके सुख को ही अपने जीवन का सुख माना।
जी। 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 आप किसके करीब ज़्यादा थे? अपने माता के या पिता के?
स्वाभाविक है, भारत में तो माँ का स्थान और पिता का स्थान बराबर नहीं है, 10 गुना है माँ का स्थान।
जी। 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 जी।
एक छोटा उदाहरण मुझे अक्सर ध्यान आता है कि एक बालक जिसके पिता का निधन बचपन में ही हो गया,
जी। जी।
माँ ने बड़े परिश्रम से उसको पढ़ाया और बहुत बड़ी नौकरी भी पा गया।
जी।
तो आता है माँ के पास और कहता है कि माँ, तूने बहुत तकलीफ उठाई मेरे लिए, मैं क्या करूँ, तेरे ऋण से कैसे मुक्त होऊं, तू बता मुझे।
जी। हम्म।
उसने कहा कैसी बेवकूफ़ी की बात कर रहा है, इसकी ज़रूरत क्या है?
जी। जी।
कहा नहीं नहीं नहीं, तू बता मुझे, मैं तेरे लिए क्या करूं।
हम्म।
जब बहुत आग्रह किया तो उसने कहा तू मेरे पास छोटा था, लेटता था तो मुझे बहुत सुख मिलता था, आज तू मेरे साथ ही लेटेगा।
हम्म। जी।
कहा ठीक है। तो लेट गया, के सो गया। माँ ने बगल में 2-3 गिलास पानी रख रखा था, जब सो गया तो उसने धीरे से गिराया तो जग गया।
जी। हम्म।
ये क्या किया माँ तूने? कहा बेटा वो रात में प्यास लगती है, पानी पी रही थी तो गिर गया, तो मुझे जगा लिया होता।
गिर गया।
अरे तू सो गया था, तुझे क्या जगाती। फिर सो गया, फिर गिराया, तूने फिर गिरा दिया। तो क्या करूं बेटे, कई बार ऐसा कर, मैंने कहा था ना मुझे जगा लेना, आपकी प्यास लगे तो मुझे जगा लेना। हाँ ठीक है। तीसरी बार फिर सोया तो फिर गिराया। कहा तू पागल हो गई, मैं जा रहा हूँ।
हम्म।
कहा बस यही ऋण चुकाने आया था, ये तो तू रात भर करता था।
हम्म। जी।
तो इसलिए हमारे यहाँ 3 ऋण जो बताए गए, मातृ ऋण, पितृ ऋण और ऋषि ऋण, उनमें 2 ऋणों से मुक्त होने का विधान तो शास्त्र करता है, पिता के ऋण से और ऋषियों के ऋण से मुक्त हो सकते हैं आप, और माँ के ऋण से मुक्त होने का कोई विधान हमारे शास्त्रों में नहीं।
जी। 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 जी।
तो आप समझ सकते हैं।
कोई ऐसा पल जो आपको हमेशा प्रेरित करता है?
हाँ, पता ना, हमारी माँ की अंत में वो मेमोरी लॉस से वो सफ़र कर रही थी, लेकिन उनको ये बात याद रहती थी कि मैंने खाना खाया है या नहीं खाया है।
जी। हम्म। जी।
और वो अगर मुझे देर होती थी तो मेरी पत्नी से कई बार पूछती थी, आज खाना नहीं खाया।
जी। जी।
तो आप समझ सकते हैं कि मैंने यह जो समाज था इसमें उसका आदर होता था जो त्याग ज़्यादा करता था।
हम्म।
जो सब अपने कब्जे में रखता था उसका सम्मान न इस समाज ने कभी किया, न इस देश ने किया।
हम्म। जी।
जो त्याग करता था अपने परिवार के लिए, अपने समाज के लिए, अपने देश के लिए, सम्मान उसी का हुआ।
हम्म। हम्म। जी। त्रिपाठी जी, मैं एक चीज़ और पूछना चाहूँगा। आज जिस तरह से कोरोना काल में शिक्षा का जो 2-2 साल से बच्चे घर पे हैं, किस तरह से वो लोग आज उनका पढ़ने का मन नहीं करता, ऑनलाइन क्लासेस हैं, कितना कारगर होंगी अभी बोलना बड़ा मुश्किल है, पर आने वाले समय में एक भावना उनके अंदर जरूर आएगी, या इंटरव्यू करने वालों के अंदर ये भावना आएगी, कौन से कार्यकाल के आप पास आउट हो, तो इसको कैसे कैसे?
पास आउट है, सही बात है। देखिए, ये एक ऐसी परिस्थिति है
जी।
जिसकी कल्पना हम लोगों ने पहले नहीं की थी।
जी।
जब ये सिचुएशन हमारे सामने इमर्ज की तो स्वाभाविक है हम विद्यार्थियों को कक्षा में बुला नहीं सकते थे।
जी। जी।
जब बुला नहीं सकते थे तो फिर कोई न कोई तरीका निकालना था जिससे पढ़ाई के प्रति उनकी अभिरुचि समाप्त न हो और उस अभिरुचि के साथ वो उस दिशा में आगे भी बढ़ते रहें।
जी। जी।
इसलिए ऑनलाइन एजुकेशन पहले से भी हो रही थी।
जी।
यूजीसी ने और अनेक प्लेटफॉर्म ऐसे थे जिन पर ये व्यवस्था चलती थी।
जी जी।
उस व्यवस्था के साथ ही इसकी शुरुआत की गई और स्कूल्स को, कॉलेजेस को, विश्वविद्यालयों को इसी व्यवस्था का सहारा लेना पड़ा।
जी।
अब यद्यपि online education is not a perfect substitute of face to face teaching, लेकिन इस विशेष परिस्थिति में जब दूसरा कोई विकल्प हमारे पास नहीं है तो बच्चों की अभिरुचि को निर्माण करने के लिए, उनकी परफॉर्मेंस को बनाए रखने के लिए ऑनलाइन एजुकेशन की शुरुआत हुई, जिसका रिजल्ट भी अच्छा दिखाई पड़ा।
Face to face, जी। जी।
उसके कई कारण थे। एक तो इसमें थोड़ा बच्चे को स्वतंत्रता भी थी कि वो कंटेंट्स अगर अपलोडेड हैं तो उनको बार बार रिव्यू कर सकता है।
जी। जी।
ये ठीक है कि फेस टू फेस टीचिंग में विद्यार्थी को इंटरेक्ट करने का मौका मिलता है, पर इन अपॉर्चुनिटीज़ को हम ऑनलाइन एजुकेशन में भी क्रिएट करने की कोशिश किए हैं और कुछ हद तक लोग सफल भी हुए हैं।
जी। हम्म। जी।
तो एक ही तरीका था जिसका उपयोग किया गया।
जी।
अब ऑनलाइन एजुकेशन का या ऑनलाइन एग्जामिनेशन का हम ये नहीं मान सकते हैं कि विद्यार्थियों को परीक्षा देने से छूट मिल गई तो ये बहुत स्वागत योग्य है, बहुत प्रसन्न होने की बात।
जी। जी। नहीं नहीं, तो बहुत ही
लेकिन एक शिक्षक के रूप में मेरी विद्यार्थियों से भी यह अपील है कि पहले प्रश्न पत्र जो पूछा जाता था उसमें 10 सवाल होते थे और कहा जाता था कि 5 का उत्तर आपको देना है।
जी। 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 हम्म। जी।
अब हमारी विद्यार्थियों से अपील यह है कि वे 10 सवाल में 5 नहीं करेंगे, उन 10 को तैयार करेंगे ताकि शिक्षा की गुणवत्ता के साथ कोई कंप्रोमाइज़ न हो।
जी। हम्म। जी। ना हो।
और यह बात हम लोगों को, सबको, शिक्षकों को, माता पिता को, समाज के लोगों को, विद्यार्थियों में
जी। हम्म। हम्म।
प्रवेश कराने की दिशा में काम करना चाहिए।
जी
और यह मजबूरी है, ये बात आपने ठीक कही कि यह हमारी सोच में भी होनी चाहिए कि अगर इस कठिन परिस्थिति में भी कोई अपनी इस स्थिति को बनाए रखता है
जी जी जी
तो वो कम बात नहीं है।
जी।
इसलिए हमें उस आधार पर भेदभाव नहीं करना चाहिए कि आप कोरोना काल के पास आउट हैं या कोरोना काल के बाद या पहले के हैं।
जी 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 जी।
तो ये हमको भी या जिन लोगों को इस परफॉर्मेंस का मूल्यांकन करने का मौका मिले, उनको इस आधार पर कोई भेदभाव नहीं करना चाहिए।
हाँ जी, नहीं करना चाहिए।
वास्तव में जो उनकी गुणवत्ता है, जो उनकी एक्सेलेंस है, उसके आधार पर उनका मूल्यांकन होना चाहिए।
जी जी
इस आधार पर नहीं होना चाहिए कि तुम किस ईयर के पास आउट हो।
जी जी जी।
हमारी समझ में।
आपके संबंध सभी दलों से बहुत बड़े अच्छे रहे हैं। आप आरएसएस में भी बचपन से ही जाते रहे हैं शायद, तो आपके आरएसएस के साथ आपके विचार किस तरह से आज की स्थिति को देखते हुए कैसे हैं कि जो विचार हिंदुत्व वाला विचार है, कई बारी मुस्लिम वाला विचार भी आते हैं वहाँ से, तो आज क्या स्थिति इस तरह की है कि हम आरएसएस को हम सही माने?
देखिए, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना डॉक्टर हेडगेवार जी ने
जी जी
व्यक्ति निर्माण और राष्ट्र के निर्माण के लिए की थी।
जी।
क्योंकि वो ये बात जानते थे कि अगर व्यक्तियों का निर्माण ठीक दिशा में और ठीक स्वरूप में होगा तो राष्ट्र का निर्माण अपने आप हो जाएगा।
जी जी जी।
और जहाँ से मैंने शुरुआत की थी, आपने वही उत्तर फिर मतलब यहाँ है उसका कि शिक्षा हो, रोजगार हो, हमारा व्यवसाय हो, इन सब के मूल में हमारी दृष्टि क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट और सिग्निफिकेंट है।
जी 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 जी।
क्योंकि अगर हमने अपने को ही केंद्र में केवल माना
जी
तो कुछ दिन हम तरक्की कर सकते हैं, लेकिन अगर समाज और देश लगातार पिछड़ता जाएगा तो कुछ लोगों की तरक्की कुछ समय के लिए हो सकती है पर परमानेंट नहीं हो सकती।
जी। जी जी जी।
ये सच बात है कि हमारे शरीर के अलग अलग अंग अपना अपना काम करते हैं और कभी किसी शरीर के किसी अंग में कोई दोष आ जाता है तो सारे अंग उसकी चिंता करते हैं, विशेष रूप से मस्तिष्क उसकी चिंता करता है।
जी। जी जी जी। जी
तो आज भी हमारे मन में यही विचार होना चाहिए कि देश पहले है।
जी।
त्यजेत एकम कुलस्यार्थे ग्रामस्यार्थे कुलम त्यजेत, ग्रामम जनपदस्यार्थे, और हम लोग कहते हैं राष्ट्राय सर्वम त्यजेत।
जी। जी।
हमें अपनी चिंता करनी चाहिए, लेकिन अगर हमारा इंटरेस्ट और परिवार का इंटरेस्ट, इन दोनों में कोई क्लेश हो तो हमें परिवार के साथ खड़े होना चाहिए।
जी। जी। आप एजुकेशन जो है, जो एजुकेशन की हम बात कर रहे हैं, राजनीति में एजुकेशन कहीं मायने नहीं रख रही है।
आज राजनीति चुनावी मौसम की तरह, अब चुनावी मौसम हम देख ही रहे हो, uttar pradesh Uttarakhand में चुनावी मौसम आने वाला है और शुरू हो गया है, सब विचार अपने अपने रखने शुरू। कोई हिंदुत्व की बात कर रहा है, कोई मुस्लिम की बात कर रहा है, कोई देश की बात करता हुआ नजर नहीं आ रहा है। वो अपना विकास की बात कर रहा है, सबका विकास की बात नहीं हो रही है। तो कहाँ आप इस चीज को रखते हैं कि, और सबसे पहले इसमें हमारे विद्यार्थी जो हैं वो सबसे ज्यादा प्रेरित हो जाते हैं इनके विचारों से।
देखिए, विद्यार्थी जो है वो किशोरावस्था में है तो स्वाभाविक है वो उसमें वो मैच्योरिटी नहीं है जो मैच्योरिटी उसे अंतिम रूप में मिलनी है।
जी, जी,
अभी वो उस प्रोसेस में है।
जी, जी,
इसीलिए कई बार ये कहा जाता था, मैंने मालवीय जी को पढ़ा है, वो ये कहते थे कि विद्यार्थियों को किसी दूसरी गतिविधि में भाग लेना ही नहीं चाहिए, उनको केवल और केवल अपनी पढ़ाई पर कंसंट्रेट करना चाहिए।
जी,
इसलिए पहले हमारे यहाँ गुरुकुलों में शिक्षा होती थी और विद्यार्थियों को समाज और परिवार से अलग रखा जाता था कि उनका ध्यान केवल और केवल अपने अंदर जो निहित सामर्थ्य है उसे क्लाइमेक्स तक वो ले जाएं।
जी, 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 जी,
तो आज ठीक बात है कि कुछ विकृतियां हैं हमारे अंदर कि हम जाति की बात है, पंथ की बात है, क्षेत्र की बात है, इनके आधार पर राजनीतिक सफलता की बात सोचते हैं और करते हैं।
जी, जी, जी,
अब जब कुछ लोगों ने इसी आधार पर केवल काम किया है तो बाकी लोगों की भी मजबूरी है कि अगर वे ब्रजंतिते मूढ़धिया पराभवम भवन्ति माया विषयेन माइना, those fools are bound to be defeated who fail to conspire against conspirators.
जी, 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 जी,
तो अगर मायावियों के साथ माया का आचरण हम नहीं कर पाएंगे तो हम पराजित होने के लिए बने ही हैं।
जी, जी, जी,
इसलिए वे लोग जिनका उद्देश्य व्यापक है, समावेशी है, उनको भी कई बार इन चीज़ों को समझ करके उनका उत्तर उसी रूप में देना पड़ता है जिस रूप में दूसरे लोग दे रहे हैं।
जी, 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 जी,
लेकिन हम यह जरूर अनुरोध करेंगे कि जिनका समावेशी दृष्टिकोण है, जिनका समवेत दृष्टिकोण है, जिनका होलिस्टिक अप्रोच है, जो संपूर्ण समाज को मानते हैं कि वह हमारा ही परिवार है, उन लोगों को मायावियों के साथ माया का आचरण तो करना ही पड़ेगा, परंतु खुद मायावी नहीं होना है, यह ध्यान रखने की आवश्यकता है।
जी, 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 जी। अब जिस तरह से आपने कहा शिक्षा प्रणाली ऑनलाइन अच्छा भी है और ख़राब भी हुई है कहीं ना कहीं पे, पर जब वोट देने की बात आती है तो ऑनलाइन वोटिंग नहीं हो सकती। <laughs> क्यों भीड़ एकत्रित की जाती है? तब इनको समझ में नहीं आता है कि कोरोना भी है। अपना वोट लेने के लिए कोरोना पीछे होता है और शिक्षा प्रणाली को अगर आगे बढ़ाना है तो आप ऑनलाइन एजुकेशन लीजिए। क्यों डिस्टेंस में बैठा के आप एजुकेशन नहीं दे सकते?
देखिए आसवाल जी, उसमें एक चीज़ हम लोगों को भी समझनी पड़ेगी।
जी,
ऑनलाइन एजुकेशन में भी कुछ इंस्टीट्यूशंस और कुछ लोग तो पूरी तरह से सफल रहे, पर जिनको ऑनलाइन एजुकेशन का फ्रेमवर्क उपलब्ध नहीं था, जिनको उसकी जानकारी नहीं थी, वो उसका लाभ नहीं ले पाए।
जी, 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 जी,
आप जानते हैं कि वोट देने वाले लोगों में कई सेगमेंट हैं।
जी,
अब आप खुद यह बात हमसे बेहतर समझते हैं कि ऑनलाइन कितने लोग हैं हमारे यहाँ जो वोट दे सकते हैं।
जी।
ये भी एक विडंबना है।
तो उनकी जान जोखिम में डाल दी जाए।
<laughs> नहीं, जान जोखिम में नहीं डाली जाएगी, लेकिन मतलब जो प्रोटोकॉल है उसका ध्यान रखते हुए कोशिश की जानी चाहिए।
<laughs> जी, जी जी।
क्या होता है इस पर मैं कोई टिप्पणी नहीं करूंगा।
पर बंगाल में प्रोटोकॉल फॉलो कितना हुआ है हम सब ने देखा है, और उसके बाद वहाँ की क्या हालत हुई है वो भी हम देख रहे हैं।
अब वो बंगाल में ही नहीं है, आप बाजार में किसी जाइए देखिए, जो समझदार लोग हैं केवल वही उसको समझ रहे हैं, बाकी लोग
जी जी हाँ, वही मैं जी जी जी। मतलब जब तक वोट नहीं पड़े थे तब तक कोई कोरोना नहीं था, और उसके तुरंत बाद लॉकडाउन भी लगा दिया गया कि भैया कोरोना पहुंच गया है, उससे पहले नहीं पहुंचा था।
उपेक्षा करते हैं।
एनीवेज ये चलता रहेगा।
हाँ, हम लोगों का ये काम है कि देश में अलग अलग तरह के लोग अपने ढंग से अपना काम करेंगे, परंतु शिक्षक होने के नाते, सामाजिक कार्यकर्ता होने के नाते, मीडिया पर्सन होने के नाते हम लोगों की जिम्मेवारी है कि हम उन चुनौतियों की ओर, उन समस्याओं की ओर समाज का ध्यान आकर्षित करके उन्हें एड्रेस करके करने वाले उपायों की चर्चा भी करते रहें।
आप समाज के लिए कोई अच्छा संदेश दीजिए। हाँ जी हाँ जी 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 जिम्मेवारी है। जी जी
पर होगा क्या, ये सब पूर्व निश्चित है।
जी
We are doing for what we are destined.
जी जी
हम वही कर रहे हैं जिसके लिए हम जो योजना है, परंतु हमको मालूम नहीं कि हमारी योजना कहाँ है और क्या है, इसलिए हमें ठीक दिशा में अपना प्रयास करना चाहिए।
जी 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 जी। मेरा अंतिम सवाल, समाज के लिए आपका कोई संदेश?
यही है कि आज हम अपने बारे में तो विचार करें ही, क्योंकि अगर हम अपना उत्थान नहीं कर पाएंगे तो हम परिवार का भी उत्थान नहीं कर पाएंगे, समाज का और देश का भी उत्थान नहीं कर पाएंगे।
जी।
लेकिन अपने परिवार, समाज, जाति, इनके उत्थान की चेष्टा करते समय हमारे मूल उद्देश्य के रूप में
जी
राष्ट्र का उत्थान होना चाहिए, क्योंकि वही एकमात्र सस्टेनेबल उपाय है सबके सब समय में शांति सद्भाव के साथ चलने का, रहने का, काम करने का।
जी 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 जी। सर, तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपने बड़े ही अच्छे अंदाज में अपने बड़े समझा के बिल्कुल आपने जवाब दिए। मैं कोशिश करूंगा कि आपकी बातें, आपके विचार जगह जगह पहुंचे। और ये थे हमारे साथ गिरीश चंद्र त्रिपाठी जी, जिनका बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह से हम आगे भी uttar pradesh, Uttarakhand के कई बड़े बड़े लोगों से अब इंटरव्यू करते रहेंगे। एकदम सीधी बात उनसे करते रहेंगे, बिना घबराए, बिना डरे, ना इधर ना उधर, सीधी बात। नमस्कार।